ओम ध्यो शांति ही अंतरिक्षध्वं शांति ही वनस्पतयः शांति ही ओषधयः शांति ही पृथ्वी शांति, सब चीज़ों में शांति हो, इस तरह से ये एक शांति मंत्र है। और भारत में इस शांति मंत्र का मतलब और मकसद ये है कि जो पांच तत्व हैं, जिसमें जल है, पृथ्वी है, अग्नि है, आकाश है और वायु है, मतलब हमारी मिट्टी उसमें शांति हो, वो शुद्ध हो, हमारी हवा शुद्ध हो, हमारा पानी शुद्ध हो, हमारा आसमान शुद्ध हो, और इस सब की शुद्धता से हम में भी वो शुद्धता आए, मतलब हम भी निरोगी रहें, जिसको सर्वे भवन्तु सुखिनः कहा गया। इसका मतलब ये है कि यहाँ इस पंच महाभूत लोकोत्सव में, जो कोल्हापुर के कनेरी में छः दिन के लिए इसे आयोजित किया गया, हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे कि यहाँ आने वाले लोगों को ये समझाने की कोशिश किस तरह से की गई है कि वो पृथ्वी जब बात करते हैं तो पृथ्वी तत्व का मतलब क्या है, अग्नि की जब वो बात करते हैं तो अग्नि किस किस तरह से वो लोगों को दिखती है, सरलता से समझाने की कोशिश की गई है। इस कोशिश को हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे एक एक करके। इस पंडाल में आकाश तत्व को दिखाया गया है। आकाश तत्व के बारे में समझना और समझाना ये दोनों मुश्किल काम है। इसको model के तौर पर दिखाना भी मुश्किल काम है, इसलिए डिजिटल इमेजेस के थ्रू यहाँ पर समझाने की कोशिश की गई है।
आकाश तत्व में वो थ्री पार्टिकल्स रहते हैं। थ्री पार्टिकल्स उसे कहते हैं अति सूक्ष्म, अति विशाल और सर्वव्यापी है। या अति सूक्ष्म ये क्वार्क दिख रहा है हमें, क्वार्क में उसे प्री model गैस कहते हैं। वो अति विशाल स्वरूप या इस धारण किया है, उससे बड़े वायु तत्व बना है। इसका स्मॉल पार्टिकल जो रहता है उसका स्मॉल पार्टिकल का स्टडी ऋषि कनाद और डेमोक्रेटिस ने फाइव था फाइव हंड्रेड और थ्री हंड्रेड बी सी और डेमोक्रेटिस ने फोर सिक्सटी टू थ्री सेवेंटी बी सी में ग्रीक पहले किया है। वो ये जो वायु तत्व है ना, three thirteen thousand seven hundred crore साल पहले बनाया है, उसका स्मॉल पार्टिकल का स्टडी इन दोनों ने किया। फर्स्ट सेकेंड यहाँ लिखा है, फर्स्ट सेकेंड प्रोटॉन न्यूट्रॉन्स और इलेक्ट्रॉन्स फॉर्मेशन हुए। वो यूनिवर्स में स्प्रेड हुए थे और after three minutes neutrons protons combined from the nuclei ten raise to minus nine degree Celsius universe में वो जो ग्रेविटेशनल रहता है ना तो कम हुआ। उसके बाद ये न्यूक्लियर फॉर्मेशन हुआ। आफ्टर टेन ईयर्स बाद electrons combined with nuclei and formation atom, atom form हुआ। वो एटम के first atom hydrogen, second helium. उसके बाद तारों की निर्मित हुई। तारों की निर्मित में लिथियम, आयरन और जर्मेनियम फॉर्मेशन के बाद वो अग्नि तत्व तैयार हुआ। अपने गैलेक्सी में बहुत सारे तारे रहते हैं, उस तारे में असंख्य सूर्यमाला है और एक सूर्यमाला में हमारी पृथ्वी है। हम पृथ्वी का स्टडी करते हैं। पृथ्वी के पृथ्वी जब निर्माण हुई तो चंद्र का निर्माण हुआ। इस पृथ्वी पे जो इरप्शन हुए, इरप्शन से जो का फॉग निर्माण हुआ था, जो ढग निर्माण हुए थे, उस ढग फॉर्मेशन के बाद कई सालों के बाद वो जो फॉग रहते थे, फॉग से इवापोरेट होके जल का निर्माण हुआ। जल के निर्माण होने के बाद जीवाश्म की निर्मित हुई। जीवाश्म की निर्मित कब हुई? थर्टी करोड़ साल पहले जीवाश्म की निर्मित हुई। उसके बाद हर एक म्हणजे स्मॉल पार्टिकल अमीबा से बड़े वाटर एनिमल्स जल जीव तैयार हुए। उसके बाद 20 करोड़ पहले जुरासिक पीरियड आया, उसमें डायनासोर की निर्मित हुई। उसके बाद six extinction event six crore साल पहले जो कि कॉमेट थे अर्थ पे कोलैप्स हुए, उसके बाद डायनासोर की डेड हो गई। उसके बाद ये क्या है ह्यूमन इवोल्यूशन आया तो mammal and human evolution four crore साल पहले वो इवोल्यूशन शुरू हुआ। उसके बाद ये ऋषि का नाद, आगे जाके ये एस्ट्रोनॉमी प्रिसेशनल सर्कल दिखाया है। हम अभी देख रहे हैं दृश्य ब्रह्मांड की संरचना में देखते हैं गैलेक्सी सौ अरब मिल्की वे कहते हैं उसे, स्टार्स इन गैलेक्सी सौ अरब सूर्य का निर्माण हुआ, प्लैनेटरी सिस्टम सूर्यमाला पृथ्वी एट प्लस वन पृथ्वी दिख रही है यहाँ, satellite revolve around the planet और मून दिख रहा है। यहाँ पे हमें बुध ग्रह दिख रहा है, शुक्र दिख रहा है हमें ब्लैक शैडो में दिख रहा है, वो मंगल ब्राउनिश कलर में दिख रहा है हमें मंगल। उसके बाद आता है शनि ग्रह।
हम्म
शनि ग्रह आकार में गुरु से छोटा है और उसे फोर विड्थ की सर्क वलय रहती है, वो वो वलय फोर किलोमीटर की रहती है।
बोले
उसके बाद हम जा रहे हैं गुरु ग्रह के पास। गुरु ग्रह हमारे पृथ्वी के थर्टीन पृथ्वी जब ये गुरु ग्रह में समावेंगे तो ये बड़ा गुरु ग्रह बनता है, वो बृहस्पति उसे कहते हैं।
बृहस्पति।
उसके बाद
यूरेनस।
यूरेनस आया है। यूरेनस के बाद हमें नेपच्यून दिखाई दे रहा है। नेपच्यून ब्लू कलर में दिख रहा है हमें। उसके बाद हमें दिख रहा है पृथ्वी।
यहाँ पर आपने सारे ग्रह देखे और उसमें पृथ्वी है, हमारी अपनी पृथ्वी यानी धरती माँ जिसको, और यहाँ पर हम उसका कलर देख रहे हैं, स्पेसिफिक कलर में कुछ ब्लैकिश है, ऐसा लग रहा है जैसे धुआं उसके चारों तरफ लिपट गया है।
बिल्कुल सही है, धुआं उसके चारों तरफ लिपट गया है, क्योंकि अनेक देशों ने विकास की दौड़ में जो तरक्की करने के लिए जो बड़ी-बड़ी मशीनरी और जो सैटेलाइट आकाश में छोड़ दिए हैं और जो प्रदूषण हुआ है उस प्रदूषण के कारण पृथ्वी यहाँ पर धुआं पृथ्वी पर छाया हुआ दिखाई दे रहा है, प्रदूषित हो गई है ऐसी दिखाई दे रही है और उसके कारण ये पृथ्वी हमारे यहाँ पर काली पड़ गई है। हमें इस पृथ्वी को बचाने के लिए बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे लगाने होंगे और उसके साथ साथ प्रदूषण कम करने की जो मशीनें हैं वो मशीनें लगाने पड़ेंगे। कारखानों से तरक्की होती है, लेकिन उसी तरक्की के कारण जो पृथ्वी का ह्रास होता जा रहा है उस ह्रास को हमें बचाना है और उसी बचाने के लिए हमें प्रदूषण विरहित उपकरणों का निर्माण करके पृथ्वी को बचाना है, अपने विश्व को बचाना है। धन्यवाद।
बिल्कुल, मतलब ये एक मैसेज है जो यहाँ पर लोग आ रहे हैं, पूरे आसमान की, पूरे आकाश तत्व की आ, पूरा जो सफ़र है उसे दिखाते दिखाते और आखिर में अपनी धरती को दिखाने की कोशिश की है, उसका किस तरह का आ, संकट उसके ऊपर है उसे दिखाने की कोशिश की है। और ये लोग एक तरह से मार्गदर्शन सब लोगों का करते हैं और एक तरह की जागरूकता भी उनमें ये पैदा की जा रही है कि वो अपने खेतों पर या जहां भी उनके पास जगह है वो ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाएं, कम से कम प्रदूषण करें। ये पांडाल वायु तत्व को समर्पित है। यहाँ पर वायु के बारे में समझाने की और जागरूकता पैदा करने की कोशिश की गई है।
यहाँ पे वायु तत्व बताया गया है, जैसे कि यहाँ पे हॉट बर्निंग पृथ्वी दिखाई गई है, उसमें फिर वो जब ठंड हो जाती है तो उसे उससे कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। जब उसके साथ आप वनस्पति और जो भी प्राणी जल जल प्राणी जो भी पैदा हुए हैं, उसके बाद ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का निर्मित हुआ है। उसके बाद जब मानव निर्मित हुआ, उसके बाद उसका कारखाना सब चालू हो गया, तो उससे मीथेन वायु जो है वो ज़्यादातर बाहर पड़ने लगा। तो उसके वजह से मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होने के वजह से पृथ्वी का तापमान जो है वो बढ़ गया है। उसके वजह से उन्होंने थोड़ा सा दिखाया है वहाँ पे कि ग्लोबल वार्मिंग कैसा होता है और उसमें से हिमनद कैसे पिघलते हैं और उसमें से पूरा पानी का कैसा पानी कैसे बढ़ता है। और यहाँ पे उन्होंने दिखाया कि वेरियस परसेंटेज दिखाया है, नाइट्रोजन का, कार्बन डाइऑक्साइड का और ऑक्सीजन का कितना परसेंटेज है अपने वायु में।
उसके बाद उन्होंने सी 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 एफ सी दिखाया है कि जो फ्रिज, वॉशिंग मशीन, इसमें क्लोरोफ्लोरो कार्बन यूज़ किया जाता है, मतलब वायु का उपयोग कहाँ कहाँ हम लोग करते हैं। उसके बाद उन्होंने पूरा लेयर्स दिखाया है कि लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर, पहला ट्रोपोस ट्रोसोफेयर है वो कितना किलोमीटर रहेगा, हाँ बारह किलोमीटर तक है।
बारह किलोमीटर तक।
फिर स्ट्रेटोस्फीयर है वो थर्टीन टू फिफ्टी किलोमीटर रहेगा। मेसोस्फीयर जो है वो फिफ्टी वन टू एटी किलोमीटर रहेगा। थर्मोस्फीयर eighty one to seven hundred and exosphere जो जहाँ पे सैटेलाइट्स होते हैं वो सेवन हंड्रेड वन से वन थाउजेंड किलोमीटर तक रहेगा। जैसे कि अभी डिफॉरेस्टाइजेशन हो रहा है तो हमारा जो जो भी वृक्ष है, वनस्पति है, वो जो ऑक्सीजन छोड़ते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, उल्टा हम लोग करते हैं। जैसे हवा का उपयोग हम लोग श्वसन के लिए करते हैं।
ये ये भी वायु के यूज हैं।
हाँ,
मतलब आप देख रहे हैं, सीटी हो या पतंग हो या फिर अनाज को सफाई करने का काम हो या बीन बजाने की बात हो या बांसुरी बजाने की बात। अब तो मैं भी समझने लगा हूं कि वायु का जो इम्पोर्टेंस है हमारी लाइफ में, वो चूल्हा जलाने के लिए भी वहां पर वायु चाहिए।
हारमोनियम और तबला भी उसका जो हम लोग घर्षण करते हैं, जैसे तबला बजाते टाइम वो भी ध्वनि निकलता है तो वायु ही हो गया, तो उसके लिए वायु का उपयोग होता है। जैसे पुराने ज़माने में फैंस थे नहीं थे तो उसका फ़ैन के लिए हवा का उपयोग होता था। कपड़ा सुखाने के लिए हवा का उपयोग होता है। टायर में पंचर हो गया, हवा भरने के लिए हवा का ही उपयोग होता है। विंडमिल चलने के लिए भी वायु का उपयोग होता है। जैसे यहाँ पे जहाज़ दिखाया है, जहाज़ के लिए डायरेक्शन के लिए भी वायु का उपयोग होता है। जैसे कि वीज निर्मित होता है, वीज निर्मित के ऊपर हम लोग कारखाना जो फैक्ट्रीज़ है वो चलता है।
ये आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ अस्पताल दिखाया गया है जहाँ पर बीपी नापते हुए मरीज हैं, बाकी सब चीज़ें हैं। और उसके बाद फाइनली ऑक्सीजन का जो मानव शरीर पर दुष्प्रभाव है, ये मनुष्य के फेफड़े दिखाए गए हैं। जब प्रदूषण नहीं होता है तो उनका कलर कैसा होता है, जब प्रदूषण होता है तो कलर कैसा होता है, ये अखबारों में भी आपने देखा है, समझा है। लेकिन ये ना हो, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, इसके लिए कुछ सॉल्यूशंस, उनके मॉडल्स भी यहाँ पर दिखाए और बताए गए हैं। जैसे कि आप ये घर देख सकते हैं, इस घर को किस तरह से बनाया गया है, किस तरह का ये सॉल्यूशन है।
ये जैसे पर्यावरण पूरक घर बताया गया है, इको फ्रेंडली घर, तो जिसमें हम लोग जो भी अपना आ, मतलब जैसे वीट और इसमें न जाते हुए जो अपना वनस्पति है या छोटा बहुत जो भी आ, मिट्टी का बनता है उसमें हम लोग ज़्यादातर यूज़ करेंगे, सोलर का ज़्यादा यूज़ करेंगे, तो जिससे अपने को नेचुरली जो भी होता है वो वायु से आ, मतलब अच्छे से मिलेगा और हम लोग पर्यावरण को बचा पाएंगे।
और अगर हम पर्यावरण को नहीं बचा पाते हैं तो जाहिर तौर पर मास्क की दुकान जो है कोने-कोने पर देखने के लिए मिलेंगी। और स्थिति और ज़्यादा खतरनाक हुई तो आप ज़रा इस जमूरे को देखिए, ये यहाँ पर ऑक्सीजन का सिलेंडर अपनी कमर पर लादे हुए हैं। model के तौर पर यहाँ एक बड़ा सिलेंडर लगाया गया है।
ऐसा ना हो, हमारी वायु जो है वो शांत रहे, स्वच्छ रहे, पवित्र रहे और हमारा शरीर भी शुद्ध और सुमंगल तरीके से चलता रहे। इसके लिए ये ज़रूरी है कि हम अपनी आबो हवा को बेहतरीन रखें। शास्त्रों में सूर्य को संसार की आत्मा बताया गया है और सूर्य यानी अग्नि, और अग्नि का जो जो उपयोग यहाँ पर है हमारी दुनियादारी में, हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, उसे हम समझने की कोशिश करेंगे।
फर्स्ट जो अग्नि की शुरुआत हुई है जंगल को आपस में रगड़ने से। फर्स्ट में हम देखेंगे दो युवक लकड़ी के ऊपर लकड़ी रगड़ के अग्नि को पैदा कर रहे हैं। उसके पीछे आपको दिखाई देगा दो पत्थर रगड़ के एक युवक अग्नि को पैदा कर रहा है। उसके नीचे एक पता चलेगा भींग भींग के सूर्य की किरण इकट्ठा करके पेपर को जलाने के बाद अग्नि पैदा कर रहे हैं। दुनिया में, संसार में अग्नि की सख्त जरूरत है और इसके क्या-क्या फायदे हमारे डेली यूजेस में होते हैं आगे आपको बताया दिया गया है। मेन यूज अग्नि का हमारे घर में देव पूजा में होता है, अग्नि कुंड में होता है। दूसरा यूज है हमारा घर में खाना पकाने के लिए, जो पुराने जमाने में औरतें खाना बनाती थी पूरा अग्नि के ऊपर, चूल्हे के ऊपर बनाती थी। उसके बाद हमको दिखाई देगा तुलसी की पूजन में, हिंदू संस्कृति में तुलसी को एक भगवान माना है, भगवान मान के उसकी पूजा होती है तुलसी के पौधे की। और तुलसी का पौधा के लिए आरती करते हैं। कोयला जला के नीचे रखे हुए, वैसे गर्भवती महिला के लिए भी अग्नि का यूज होता था। उसके बाद धान की सिकाई के लिए स्पेशली सूरज की किरणें धान के ऊपर गिरने के बाद सूरज धान को अच्छी तरह से बन जाता है धान की सिकाई के लिए। उसके बाद शुभ कार्य के लिए, कोई भी शुभ कार्य या पुराने जमाने के लिए कोई भी लोग लड़ाई के लिए, युद्ध के लिए जब निकल जाते थे उनको आरती करके भेजा जाता था।
वहाँ पर भी कुछ चीज़ें हैं शेकोटी के लिए।
उसके, उसके बाद हम देखेंगे शेकोटी हो रही है यहाँ। जैसे कि थ-, ठंडी के मौसम में जो है नवंबर दिसंबर जनवरी जो भी घर के जेंट्स लोग हैं शेकोटी करते थे। और शेकोटी एक पॉइंट ऐसा रहता था पूरे घर के डिस्कशन पॉइंट, फ्यूचर पॉइंट की प्लानिंग यही बनाते थे।
बिल्कुल, उधर, उधर भी कुछ
उसके बाद हमारा जो अग्नि है, जो अग्नि फिर कन्वर्ट हो गया मॉडिफाइड जमाने में, तो आज के जो उपकरण नजर आ रहे हैं, शुरुआत अग्नि की यहाँ से हुई है और सारे उपकरण जो भी आज के जमाने में इलेक्ट्रिक के बने हैं उसमें सब में अग्नि शामिल है, बेशक उसका मीडिया अलग है।
इन्हें, इन्हें कैसे समझेंगे आप?
इधर भी जो है इसको बोलते हैं पवन चक्की, जो आज के ज़माने में एनर्जी का मेन स्रोत है पवन चक्की। और दुनिया आगे सोलर सिस्टम की बिजली निर्मित सोलर सिस्टम के ऊपर जा रही है और आज के ज़माने में सोलर सिस्टम का यूज़ गांव-गांव में हो रहा है।
सोलर है
कुछ गांव ऐसे हैं आजकल इंडिपेंडेंट बिजली हो गया है, फुल गांव डिपेंड अपॉन सूरज। और आज का नया जो फ्यूचर है हिंदुस्तान का वो सोलर एनर्जी के ऊपर फोकस चल रहा है।
जी। आप इन सेक्शन के बारे में बताइए।
जो हमारा क्लीन एनर्जी का सेक्शन खत्म हो चुका है, उसके बाद हम अभी आए हैं प्रदूषण एनर्जी के सेक्शन में। प्रदूषण एनर्जी में स्पेशली शुरुआत करते हैं हम गैस एनर्जी से। जो गैस है वो भी हमको एनर्जी पैदा कर देता है, मगर साथ साथ उसके प्रदूषण भी होता है। इससे क्लीन एनर्जी का चांसेस कम है। दूसरा है हमारा ऑयल से भी एनर्जी बनती है, इससे भी प्रदूषण बनता है। आजकल देखते हैं हम सिटी में प्रदूषण का हाल क्या है, गाड़ियों में ऑयल यूज होता है और प्रदूषण बन जाता है।
दूसरा है हमारा ऑटोमोबाइल, जो अणु अणुभट्टी से बनती है एनर्जी है, उससे भी प्रदूषण हेवी मात्रा में बनता है। उसके बाद जो हमारा बनता है,
बिल्कुल, वो भी वो भी परमाणु भट्टी ही है।
ये भी परमाणु भट्टी है, इससे भी ऊर्जा निर्माण होता है, मगर साथ साथ प्रदूषण बन रहा है।
इस
मगर आज हमारा जो हिंदुस्तान का लक्ष्य है, आज इंडिया का जो लक्ष्य है क्लीन एनर्जी की तरफ।
मतलब एक उम्मीद है कि हमें जो है क्लीन एनर्जी की तरफ हमें जाना चाहिए और इतना प्रदूषण एनर्जी से ना हो कि वो मानव स्वास्थ्य पर किसी भी तरह का बुरा असर डाले। हम आ पहुंचे हैं पंच तत्व पंच महाभूत के चौथे पंडाल में और ये पंडाल जल को समर्पित है। जल है तो कल है, जल ही जीवन है। बहुत सारे स्लोगन आपको जल को लेकर मिल जाएंगे। पानी पर सबसे बड़ा संकट है, नदियां सूख रही हैं, प्रदूषित हो रही हैं और जल पर अगर संकट आया तो जीवन पर भी संकट आना तय है। लोगों को सरल तरीके से ये बताने की कोशिश की गई है, ऐसी जगह पर जहां पर इस छोटे-छोटे इन सरल तरीके से दिखाए गए मॉडल्स को करीब 30 लाख लोग देखेंगे।
जल का निर्माण कैसा होता है, हर दिन पृथ्वी के भूपृष्ठ पर बादल है, ये बादल में से पानी गिरेगा और इसमें पानी गिरने के बाद उसका इवापोरेशन हो जाएगा, फिर बादल बनेगा, बादल को ठंड हवा लगने के बाद उसका फिर बारिश आएगी।
वो ऊपर बादल हैं क्या?
ये जो जल चक्र है वो यहाँ दिखाया गया है।
मैं सुनील को कहूंगा कि ये जो यहाँ model दिखाया गया है नीचे की तरफ, इस model को दिखाएं।
आ, भारतवर्ष में सबसे पुराना, करीबन साढ़े तीन हजार बरस पुराना जो जल व्यवस्थापन का दृश्य है वो हमें पाया गया मोहनजोदड़ो हड़प्पा की उत्खनन में। ये जगह अभी भले पाकिस्तान में हो लेकिन 47 के पहले ये भारत में थी। यहाँ बड़ी एक कुंड लग दिखती है, हर जगह एक कुआं दिखता है और उसमें जो सीवेज था वो जाने के लिए कुछ रास्ते बनाए गए थे, ज़मीन के अंदर से ये रास्ते जा रहे थे। ये उनका जो वैशिष्ट्य है वो यहाँ दिखाया गया है।
और आप पीछे की तरफ देखेंगे इधर ये पारंपरिक जो इरिगेशन सिस्टम था भारत का, ये उसे दिखाया गया है। आ, गायकवाड़ साहब, इसमें क्या-क्या चीजें हैं जरा एक बार बताएं।
भारतवर्ष में हर जगह हर बातें अलग-अलग होती है, फिर भी एक जो कॉमन है इसमें जब मानव का प्रवास शुरू हुआ, हाथ में सूप जैसा कोई लेकर वो खेत के लिए पानी देता था। बाद में अश्मकालीन युग उसके कुएं बनाए गए, हाथ में से ही वो कुआं से पानी निकलता था। बाद में चक्र का इन्वेंशन हो गया, वो पैडल जो पैडल से चला रहा है उसमें पानी निकाल रहा है। इसके बाद जानवर का उपयोग किया गया, पैडल और जानवर ये दोनों का उपयोग करके ये बैल से चलाने वाला रहाट उधर है। इसके बाद मोट जिसे कहते हैं महाराष्ट्र में मराठी में, तो वो मोट है वो पानी खींच लेती है, उधर उधर भी चक्र का इस्तेमाल है, फिर भी वो सीधा।
और उसके बाद लास्ट में इंजन भी आ गया।
हाँ।
ये जो बायोडायवर्सिटी है इसमें पानी की भी बायोडायवर्सिटी आती है। गायकवाड़ साहब हमें बताएंगे कि यहाँ पर जिन चीज़ों को दिखाया गया है वो किस तरह से वाटर बॉडीज को यहाँ पर दर्शाती हैं।
जी, जल के साथ जो जुड़ी हुई जैव विविधता है, इसमें काफ़ी सारे फूड चेन्स हैं जो अन, जिसे अन्न श्रृंखला कहते हैं। हर एक अन्न श्रृंखला का एक वेब बन जाता है, उसे फूड वेब कहते हैं। इकोसिस्टम्स है, ये सी इकोसिस्टम अलग रहती है, नदी की इकोसिस्टम अलग रहेगी, कुएं की इकोसिस्टम अलग रहेगी या तालाब की इकोसिस्टम अलग रहेगी। ये इसका परिचय यहाँ दिया गया है। इसी के ही साथ हमारे यहाँ जो फोर्ट्स है, किले जो है, वो कुछ समुद्र के अंदर है, कुछ पर्वत के ऊपर है। इसके अंदर पानी का जो सिस्टम है, वो पानी का सिस्टम बहुत अच्छा सिस्टम है। अगर बाढ़ आ गई या कुछ दुष्काल आ गया तो भी उसमें पानी दिखाया गया है।
यहाँ पर आप देखेंगे कि भारत में जो मंदिर हैं, धार्मिक स्थल हैं, वहाँ पर जो मानव समाज है वो जल के साथ उन्होंने किस तरह का प्रबंधन किया और उसके आगे की भी व्यवस्थाओं को गायकवाड़ साहब हमसे समझाएंगे, बताएंगे।
हर एक पुराने गांव में आ, कुछ कुएं हैं, कुछ तालाब है, कुछ आ, कुंड है या इसे पुष्करणी जैसा कुंड भी है। ये काफ़ी पुराना हमारा वाटर मैनेजमेंट का हिस्सा है और ये आज भी काम में है। इसका अच्छा अच्छा उपयोग हो सकता है। हमारा दिन शुरू से धार्मिक क्रिया हो या आ, आ, सबसे आ, अंतिम क्रिया हो, इसी सभी कारण के लिए पानी का इस्तेमाल होता है। यह नदी का उगम और नदी बह रही है और फिर भी इसमें शुरू में सभी पानी लोग पी पीने के लिए, जैसे कि मेडिसिन जैसा, पूजा के लिए, खेती के लिए, बर्तन धोने के लिए, स्नान करने के लिए, सभी चीज़ों के लिए, हर एक काम के लिए पानी का यूज़ कर रहे हैं।
मतलब एक समय जो जल तीर्थ था, जल तीर्थ थे, वो जल प्रदूषण के केंद्र बन गए।
केंद्र बन गए। और ये केंद्र का बनने का कारण क्या क्या है, ये सभी कारण दिखाए। कपड़े धोना, जानवर धोना, बर्तन धोना, खेती में से जो केमिकल्स फर्टिलाइजर्स निकलते हैं वो पानी में जाना, घर में से जो सीवेज निकलता है, इंडस्ट्री में जो इफ्लुएंट निकलता है, ये सभी पानी के अंदर आ रहे हैं। और जो नदियां हैं वो ख़राब हो रही है। ये सभी बातें यहाँ इसकी भीषणता, पानी पोल्यूशन और प्लास्टिक की भीषणता यहाँ दिखाई गई है। इस प्रदूषण के बाद सजीवों के ऊपर क्या क्या हो गया ये दिख गया, लेकिन जो मानव है उसके ऊपर सोलह जलजैव जन्य पीड़ा पीड़ा जो है, जिसमें कॉलरा, टाइफाइड, कावी, अतिसार, उल्टी, गैस्ट्रो, ये सभी बातें पानी प्रदूषित
मतलब प्रदूषित पानी पीने से 16 तरह की बीमारियों का जिक्र यहाँ पर किया गया है।
किया गया है। और इससे इसके ऊपर कुछ सुझाव होना चाहिए, कुछ उपाय होना चाहिए। तो हमारा ये पारंपरिक उपाय है। हमारे घर के पीछे ये जैसे ये पौधे लगाए गए तो इसका प्यूरिफिकेशन होता था, कुछ शोष खड्डे में होता था। ये पानी के बारे में जो सभी एक्सपेरिमेंट रखे हैं which is science, basic science है, और उसका इस्तेमाल करके वो वाटर प्यूरिफिकेशन, ड्रिंकिंग वाटर का प्यूरिफिकेशन कैसा करना है, सीवेज का ट्रीटमेंट कैसा होना और इंडस्ट्रियल इफ्लुएंट का ट्रीटमेंट कैसा होना, ये सभी बातें यहाँ दिखाई गई है।
बिल्कुल। हम वायु, अग्नि, आकाश और जल, इन चारों पांडाल, चारों तत्वों को देखने के बाद, समझने के बाद हम पृथ्वी पांडाल में आकर के आपको पृथ्वी को समझने की कोशिश करते हैं। हमें उसमें समझने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। यहाँ जिस तरह से मॉड्यूल्स बनाए गए हैं, यहाँ के सरलतम लोग भी उसे आसानी से समझ ले रहे हैं। जैसे आप ये देखेंगे, यहाँ पर मिट्टी बनती कैसे है। मिट्टी में 18 पोषक तत्व हैं और ये जो ऊपर की एक इंच मिट्टी है, इस एक इंच मिट्टी को बनने में ये 500 से 1000 साल लगते हैं। मतलब ये जो ऊपर की एक इंच मिट्टी है, इस मिट्टी को आपको बिल्कुल भी प्रदूषित नहीं करना चाहिए। आप यहां देखिए, ये खनिजों और चट्टानों के प्रकार यहां पर दिखाए गए हैं। यहां पर आप देखेंगे कि 48 तरह की चट्टानें और खनिजों के सैंपल्स यहां पर हैं। आप किसी भी राज्य से हों, आपके राज्य की मिट्टी यहां पर लाई गई है। सबसे ऊपर मध्य प्रदेश, फिर कर्नाटक की मिट्टी, वहां भी कई तरह की मिट्टियां हैं, गोवा, उसके बाजू में केरल, कर्नाटका, फिर यहां उत्तर प्रदेश की मिट्टी है। और ये आपने सब तरह की मिट्टियां देखने के बाद अगर आप इस भारत के नक्शे को देखने की कोशिश करेंगे तो आपको आपके राज्य की मिट्टी ये समझ में आ जाएगी। हमने यहाँ पर मिट्टी का एक पिरामिड यहाँ पर खड़ा किया गया है। तो आप जो सबसे ऊपर देखेंगे, जो आपका पौधा है, वो पौधा जहां पर है वो सबसे भुरभुरी और मुलायम मिट्टी होनी चाहिए, ठीक है। आप हॉरिजॉन्टली अगर इसे देखेंगे तो सबसे नीचे जो है भारी चट्टाने हैं, फिर मोटे और कच्चे पत्थर हैं, फिर बारीक और कच्चे पत्थर हैं, फिर पथरीली बारीक मिट्टी है, ऊपर मिट्टी है, फिर खाद है, उसके बाद आपने आपका जो बायोमास है उसको यूज किया है। यहाँ पर हिमालय की जो पर्वत श्रृंखला है उसमें मुख्य हिमालय है, मध्य हिमालय है, शिवालिक की श्रेणियां हैं, उन्हें दर्शाया गया है। हम नॉर्दर्न प्लेन्स को अगर, अगर समझने की कोशिश करें तो यहाँ पर बम्पर उपजाऊ मिट्टी है और इस बम्पर उपजाऊ मिट्टी के बाद में आप देखेंगे दक्षिण का पठार और बाद में आपका समुद्र। लेकिन इसी के साथ हम कुछ चीज़ों को और देखें और समझने की कोशिश करें कि हमारी मिट्टी को ह्रास कैसे होता है। इसको डिफॉरेस्टेशन कहते हैं। मतलब आप देख रहे हैं यहाँ पर समझाया गया है कि पेड़ों की कटाई किस तरह से की जा रही है।
यहाँ पर जंगल की कटाई करने में जो जंगल माफिया हैं, इन्हें राक्षस बताया गया है। जंगलों में जो आग है वो भी हमारी मिट्टी को, हमारे पृथ्वी तत्व को नुकसान पहुंचाती है। जंगल जलाने के जो दुष्परिणाम हैं, उस दुष्परिणाम जो हैं उनको आपने यहाँ पर देखा। मिट्टी को और जो आप देख रहे हैं इधर जो खनन माफिया हैं उनको भी यहाँ पर दर्शाया गया है कि उससे किस तरह से हमारे यहाँ पर हमारी मिट्टी को नुकसान पहुँचता है और हमारे जो गांव हैं वो किस तरह से विस्थापित हो जाते हैं और समाधान साथ के साथ बताए गए हैं। आप पीछे तक देखेंगे, वनों की कटाई को रोकें, वनीकरण करें, मतलब जंगलों को आग न लगाएं या जंगलों की कटाई न करें। अगर इन चीज़ों से बचेंगे और साथ में पेड़ पौधे लगाएंगे तो ऐसी स्थिति में अपनी मिट्टी को रोका जा सकता है, बचाया जा सकता है।
पुराने काल में जल संग्रह का जो मेजर सोर्सेस थे, जैसे तालाब लगाना है, धरन बांधना है, तो वो मिट्टी से बांधे जाते थे। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट मिट्टी का उपयोग था पुराने काल में। वैसे ही अगर आप आगे देखेंगे तो आपको घर निर्माण करना है या बांधकाम क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा मिट्टी का यूज़ किया जाता था पुराने काल में। भिंत लगाने के लिए, घर बांधने के लिए, अलग-अलग कंस्ट्रक्शन में ये सब मिट्टी का दिखाया जाता था। अब आगे जाके सबसे इम्पोर्टेंट जो सजीव है हम सब, जो मनुष्य प्राणी है, इनका जो अनाज का मेजर सोर्स है उत्पादन का, वो मिट्टी है। अगर मिट्टी ही नहीं होगी तो उसका अनाज का उत्पादन नहीं हो सकता। तो ये मिट्टी अनाज उत्पादन का भंडार है, हम सब स-, लोगों का पोषण का तत्व है, पोषण का भंडार है। तो ये मिट्टी हमें अनाज देती है।
ये शरीर मिट्टी का है, ये घर मिट्टी का है, ये बर्तन मिट्टी के हैं और मिट्टी के जो उपयोग हैं आप देखेंगे सॉइल यूज इन मेडिसिन, मृदा के औषधीय प्रयोग, ये सारी चीज़ें भी यहाँ पर आप देखने के लिए आपको मिल रही हैं।
अ, यहाँ हमने मिट्टी के जो औषधि गुणधर्म है, औषधि उपयोग है, वो दिखाया है। प्राकृतिक चिकित्सा में हमारे यहाँ मिट्टी की मड थेरेपी की जाती थी। अलग-अलग हमारी बीमारियाँ दुरुस्त करने के लिए, उनसे हम मुक्ति पाने के लिए मड थेरेपी की जाती थी। आज भी हमारी महिलाएं मुंह पे, अ, जो मिट्टी की, अ, म-, मुल्तानी मिट्टी है उसका यूज़ करते हैं। वैसे ही आप अगर घर में देखेंगे तो घर में पुराने काल में, अ, धान्य संग्रह के लिए, जल संग्रह के लिए और घर में पूरा सभी चीज़ें जो मिट्टी की रहती थी, हमारे बच्चे भी मिट्टी में खेलते थे और मिट्टी में खेलते खेलते बड़े हो गए हैं। तो ऐसे मिट्टी के अलग-अलग यूजेस हमने यहाँ दिखाए हैं ताकि लोगों को पता चले ये मिट्टी हमें क्या देती है और हम उसके रिप्लाई में उसको क्या दे रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो कहीं ये सब बातें ठीक कही गई हैं कि चंदन है इस देश की माटी, तपोभूमि हर ग्राम है, हर बाला देवी की प्रतिमा, बच्चा बच्चा राम है, हर आंगन में तुलसी है, हर घर में गाय है, हर घर में आय है। यही एक गांव की पहचान है, एक आदर्श गांव की पहचान है और इसी पहचान को बरकरार रखना, इसी पहचान से जुड़े रहना, इसी पहचान में खड़े होकर के और आगे तक बढ़ना, ये शायद जीवन का एक बड़ा लक्ष्य हो सकता है। एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट की एक डायरेक्शन, एक दिशा हो सकती है। ये दिशा हमारी दशा को भी बदल सकती है।